नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल एग्जाम से सफलता तक 71 में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज जो प्रश्नावली रहेगी आपकी वो प्रतिशत रहेगा, आपका जो लेक्चर आज का है वो परसेंटेज से होगा। देखिए, पहला प्रश्न बनाइए, इस वीडियो रोक करके बनाइए और बताइए कमेंट बॉक्स में आपने कितने सही किए हैं। देखिए, पहला प्रश्न है 140 का 30 प्रतिशत बराबर 840 का एक्स प्रतिशत। तो भैया तो भैया एक्स का मान बताना है। क्या बताना है? एक्स का मान बताना है। देखिए, 140 का 30 प्रतिशत और बटे 100 बराबर 840 का एक्स प्रतिशत बटे 100। प्रतिशत है तो बटे 100 हो जाएगा। देखिए, ये नीचे से नीचे काट देते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे, 140 गुणे 30 एक्स बराबर तो एक्स बराबर तो 840, जीरो से जीरो कैंसिल, चौ छाक चौरासी, छः पंचे तीस, तो एक्स का जो मान आया वो कितना आया, पाँच। तो भैया ऑप्शन नंबर आपका कौन सही होगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर दो देखिए, यदि किसी पुस्तक के दाम में पच्चीस रुपये बढ़ने से उस पुस्तक पचास रुपये की बचत होती है तो बढ़े हुए दाम का प्रतिशत क्या है। प्रश्न ये कह रहा है अगर उस पर पच्चीस परसेंटेज पच्चीस रुपये बढ़ जाते हैं, कुछ क्रय मूल्य रहा होगा, उस पर पच्चीस रुपये अगर बढ़ा देते हैं हम, ठीक है, तो पचास रुपये का लाभ होता है, तो प्रतिशत लाभ बताइए क्या होगा। तो भैया प्रतिशत लाभ बताना है क्या होगा, तो एक फार्मूले से आपको इसको सेट करना है। क्या फार्मूला रहेगा जरा देखिए, प्रतिशत पूछ रहा है, प्रतिशत बराबर होगा बढ़ा रुपया, क्या होगा, बढ़ा बढ़े रुपए और बटे बटे कुल बचत, कुल बचत। अब बताओ गुणे सौ। अब बताओ भैया कितना बढ़ा, पच्चीस रुपए बढ़ा, कुल बचत कितनी हुई, पचास रुपए। कितनी हुई, पचास रुपए। प्रतिशत के लिए सौ, पचास दूना सौ, तो पच्चीस दूनी पचास प्रतिशत जो है उसे नाफा होगा, पचास प्रतिशत का लाभ होगा। ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर होगा। प्रश्न नंबर तीन देखिए, किसी परीक्षा में बावन प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी में, बयालीस प्रतिशत विद्यार्थी गणित में तथा दोनों विषयों में सत्रह प्रतिशत फेल हुए, तो दोनों विषयों में पास होने वाले विद्यार्थियों की संख्या क्या है। देखिए प्रश्न ये कह रहा है पास बराबर, पास पूछ रहा है तो क्या करेंगे, पास प्लस पास, और माइनस फेल। अब देखिए जो विद्यार्थी रहे हैं वो कितने हैं, सौ, तो सौ प्रतिशत माइनस कितने हैं, बावन प्रतिशत प्लस कितने भैया, बयालीस प्रतिशत। कितने विद्यार्थी हैं, बयालीस प्रतिशत माइनस सत्रह प्रतिशत। अब सौ प्रतिशत ये हैं, बयालीस और सत्रह जोड़िए कितने होते हैं, बयालीस और सत्रह, दो और दो चार, दो दो चार, पाँच चार नौ माइनस सत्रह, सौ माइनस चौरानवे से सत्रह जाएंगे कितना बचेगा, सतहत्तर। कितना बचेगा, सतहत्तर। तो भैया तेईस प्रतिशत ऐसे विद्यार्थी हैं जो भैया पास होने वाले जो हैं दोनों विषयों में तेईस प्रतिशत विद्यार्थी हैं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर है। प्रश्न नंबर चार देखिए, तिमाही परीक्षा में एक विद्यार्थी तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करता है तथा बारह अंकों से फेल हो जाता है। इसी परीक्षा में दूसरा विद्यार्थी चालीस प्रतिशत अंक पाता है तथा न्यूनतम अंकों से अट्ठाईस प्रतिशत अंक अधिक लाकर पास हो जाता है। परीक्षा में अधिकतम अंक क्या है? देखिए, एक बार उसने कहा कि तीस प्रतिशत अंक पाए, दूसरी बार उसने कहा चालीस प्रतिशत। ये आपके प्रश्न में जिक्र कर रखा है। देखिए, अगर ये बाबू अट्ठाईस अंक कम भी पाता तो भी पास हो जाता, लेकिन ये कहता है अगर बारह अंक यार हम अधिक और पा जाते तो पास हो जाते। इससे क्या होता है, इन दोनों की वैल्यू बराबर है। अब डिफरेंस कर लेंगे, कम ज़्यादा की अगर बात करें तो समझ जाना कि अंतर की बात कर रहा है। तो भैया एक काम करेंगे, प्रतिशत को इधर लाएंगे और अंक को उधर ले जाएंगे। तो तीस प्रतिशत इधर हो गया माइनस चालीस प्रतिशत, ठीक है, बराबर माइनस अट्ठाईस और माइनस बारह। ये प्लस की संख्या है, उधर जाएगी माइनस की हो जाएगी। यहाँ पर बचा माइनस दस प्रतिशत, यहाँ पर कितना हुआ आठ दो दस और तीन दो एक तीन और एक चार, माइनस चालीस, माइनस माइनस क्या हुआ प्लस। तो दस प्रतिशत की जो वैल्यू है वो चालीस के बराबर है, तो सौ प्रतिशत की वैल्यू क्या रहेगी, तो दस चालीस गुणे सौ और बटे दस, जीरो से जीरो कैंसिल काट दीजिए। और भैया तो जो उसका पूर्णांक रहा है वो चार सौ रहेगा। ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर है। प्रश्न नंबर पाँच देखिए, किसी धन को पाँच अनुपात चार अनुपात पाँच अनुपात छः के अनुपात में बांटा गया है, कुल धन का सबसे बड़ा भाग क्या है? कुल धन का सबसे बड़ा भाग क्या है? तो चार अनुपात पाँच अनुपात और छः अनुपात में है, इनका योग कर लेना है। तो छः पाँच ग्यारह और चार पंद्रह, ठीक है, पंद्रह सबसे बड़ा पूछ रहा है तो सबसे बड़ा इसमें छः है। प्रतिशत के लिए क्या करेंगे, सौ, अब काटते हैं तीन से, तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह, पाँच दूनी दस, बीस दूना चालीस प्रतिशत जो है सबसे बड़ा धन रहेगा। ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर होगा। प्रश्न नंबर छः देखिए, तेल का मूल्य नब्बे प्रतिशत बढ़ जाए जाने पर उसकी खपत में कितने प्रतिशत कितने प्रतिशत कमी, जबकि वृद्धि में खर्च में वृद्धि ना हो। तेल का मूल्य कितना भैया बढ़ गया? नब्बे प्रतिशत बढ़ गया, ठीक है। अब भैया नब्बे प्रतिशत बढ़ जाने पर देखिए नब्बे प्रतिशत बढ़ा, जो बढ़ी वाली बात है वो नीचे सौ में जोड़ लेंगे, प्रतिशत के लिए गुणे सौ, जीरो से जीरो कैंसिल, तो कितना हुआ नौ सौ। कितना हुआ भैया नौ सौ बटे उन्नीस, नौ सौ बटे उन्नीस, उन्नीस चक्कू छिहत्तर, कितना बचा यहाँ पर, बचा यहाँ पर चौदह। अब देखिए यहाँ पर एक सौ चालीस हुआ, उन्नीस सत्ती एक सौ तैंतीस, कितना बचा यहाँ पर भैया, कितना बचा सात। अब देखिए उन सैतालीस सही, सैतालीस सही सात बटा उन्नीस होगा। ऑप्शन इसका कौन सा सही होगा? बी बिल्कुल राइट आंसर होगा। प्रश्न नंबर सात देखिए, किसी वस्तु के बनाने में मजदूर पच्चीस रुपये तथा सामान खर्च बीस रुपये है। यदि मजदूरी बीस प्रतिशत घट जाए और सामान सामान खर्च पच्चीस प्रतिशत बढ़ जाए तो वस्तु के खर्चे में प्रतिशत कमी हुई। देखिए मजदूरी कितनी पहले पड़ती थी? पच्चीस रुपये। सामान कितना पड़ता था खर्च, सामान खर्च कितना था? बीस रुपये। अब इनका पूरा खर्च हुआ पैंतालीस रुपये, ध्यान रखना है। अब पच्चीस रुपये पर, पच्चीस रुपये पर जो है बीस प्रतिशत घटा हुआ मजदूरी जो है, ये मजदूरी थी ना, मजदूरी में जो है बीस प्रतिशत की कमी हुई, तो पच्चीस रुपये का हम बीस प्रतिशत निकालते हैं, कितना होगा? जीरो, दो पंचे दस, पचम पच्चीस, पाँच रुपए की कमी हुई। क्या हुई? पाँच रुपए की मजदूरी में कमी हुई। सामान पर देखिए, सामान पर जो है बीस रुपए का सामान था पहले, अब इसमें क्या है, बढ़ गया। कितने परसेंट बढ़ गया? पच्चीस परसेंट बढ़ गया। तो इसका पच्चीस परसेंट जरा निकाल लीजिए, पच्चीस चक्कू सौ, चार पंचे बीस। अब सौ रुपया जो है सामान पर बढ़ गया, कितना बढ़ गया? पाँच रुपया। अच्छा एक बात बताओ, सामान पहले मिलता था बीस रुपए का, ठीक है, देखिए सामान मिलता था कितने का? बीस रुपए का। अब सामान मिलेगा पच्चीस रुपए का, ठीक है, सामान पच्चीस रुपए का। अब भैया मजदूर जो है, मजदूरी में कमी हो गई, पहले मजदूरी पच्चीस रुपये थी, अब कितनी हो गई? बीस रुपये का। अब इनका कुल खर्चा कितना हुआ? पैंतालीस रुपये। पहले भी पैंतालीस था और अब भी पैंतालीस हुआ, तो भैया जीरो परसेंट की कमी आई। ऑप्शन नंबर आपका कौन सही होगा? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर है।
प्रश्न नंबर आठ है, श्याम ने अपने वेतन का चालीस प्रतिशत दान कर दिया तथा बाकी बचे वेतन का दस प्रतिशत बैंक में जमा कर दिया। यदि अब उसके पास दस हज़ार आठ सौ हैं तो उसका वेतन था, तो उसका वेतन था, ट्रिक से करेंगे, चालीस प्रतिशत है तो बटे सौ गुणे कितना, दस प्रतिशत था उसमें, फिर बटे सौ, प्रतिशत प्रतिशत है ना, फिर गुणे दस हजार आठ सौ, दस हजार बराबर बराबर कितना है, दस हजार आठ सौ। अब क्या करना है, इनको पलट कर करना है। देखिए इस यहाँ पर कितना है, सौ है, सौ है। अब देखिए सौ है, ध्यान रखना, इसको आप यहाँ पर रखिए, पहले इसको लिखना ही नहीं है। यहाँ पर सौ है तो ऊपर लिखिए सौ, सौ से चालीस जाए कितना बचेगा, साठ गुणे ऊपर सौ, नीचे सौ से दस गया कितना बचा, नब्बे। अब गुणे में लिखिए दस हजार आठ सौ, कैलकुलेशन कर लीजिए, जीरो से जीरो कैंसिल, ठीक है, जीरो से जीरो कैंसिल, नौ छाक चौवन, चौवन दूना कितने होते हैं भैया, एक सौ आठ, ठीक है, दो हमने ये लिख लिया, दो जीरो ये और दो जीरो ये, चार जीरो हम लिख लेंगे। तो भैया उसका जो वेतन रहा होगा वो बीस हजार रहा होगा। ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही होगा, सी बिल्कुल राइट आंसर है। प्रश्न नंबर नौ देखिए, रोहित अपने वेतन का तीस प्रतिशत बचाता है, जब उसके खर्च में तीस प्रतिशत बढ़ जाए तो वह एक हजार दो सौ पंद्रह रुपये हर महीने बचाता है, तो उसकी मासिक आय क्या है। एक ही वस्तु पर अगर दो बार घटना घटती है बाबू तो क्या करेंगे, ए बी फार्मूला प्रयोग करेंगे, A plus B plus minus A B और बटे सौ, तो तीस माइनस तीस और माइनस तीस गुणे तीस बटे सौ, तीस से तीस कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, तीन तिया नौ प्रतिशत। नौ प्रतिशत की जो वैल्यू है वो दे रखी है कितना, एक हजार दो सौ पंद्रह रुपये। सौ प्रतिशत की वैल्यू कितनी होगी, सौ प्रतिशत की वैल्यू बताइए कितनी होगी भैया, एक हजार दो सौ पंद्रह गुणे सौ और बटे नौ, नौ एक कम नौ, नौ एक कम नौ, यहाँ पर कितना हुआ, यहाँ पर कितना हुआ इकतीस, नौ तिया सत्ताईस, कितना हुआ चार, नौ पचे पैंतालीस, एक सौ पैंतीस और दो जीरो, यानी तेरह हजार पाँच सौ रुपये उसकी जो है बचत होगी। ऑप्शन नंबर आपका जो है ये बिल्कुल राइट आंसर है। प्रश्न नंबर दस देखिए, यदि किसी भिन्न का अंश बीस प्रतिशत बढ़ा दिया जाता है तथा उसका हर दस प्रतिशत घटा दिया जाता है तो वह भिन्न का मान हो जाता है। देखिए भिन्न एक्स वाई मान लेते हैं, अंश जो है वो एक्स है और हर क्या है, वाई है। इसमें दस प्रतिशत बढ़ा दिया जाता है। कितना भैया बढ़ा दिया जाता है? दस प्रतिशत बढ़ा दिया जाता है। तो एक सौ दस और बटे फिर क्या कहता है, और सॉरी भिन्न में हाँ दस प्रतिशत बढ़ा दिया जाता है तो एक सौ बीस और अंश में जो है दस प्रतिशत घटा दिया जाता है तो भिन्न का मान सोलह बटा सत्ताईस हो जाता है। जीरो से जीरो कैंसिल। अब देखिए बारह बटे नौ बराबर सोलह बटे सत्ताईस, तो बराबर नौ गुणे सत्ताईस बटे सोलह, ठीक, नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस, चार तिया बारह, चार चक्कू सोलह, तीन तिया नौ बटे चार। तो भैया जो भिन्न बनेगी वो नौ बटे चार बनेगी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर है। प्रश्न नंबर ग्यारह देखिए, दो संख्याएं किसी तीसरी संख्या से क्रमशः तीस प्रतिशत और चालीस प्रतिशत कम है, दूसरी संख्या पहली संख्या से कम है। पहली संख्या, दूसरी संख्या और तीसरी संख्या। तीसरी संख्या सौ प्रतिशत, अब इससे जो है, इससे जो है दूसरी संख्या कितने प्रतिशत कम है, तीस प्रतिशत कम है, तो ये कितनी हो जाएगी, सत्तर प्रतिशत। कितनी हो जाएगी, सत्तर प्रतिशत। इससे ये कितनी कम है भैया, चालीस प्रतिशत, ये हो जाएगी साठ। अब कहता है बताओ भैया पहले और दूसरी का प्रतिशत, पहले और दूसरी का प्रतिशत, इन दोनों में कितना डिफरेंस है, दस का। किससे पूछ रहा है, पहली का, और गुणे सौ, जिसमें का कहे उसको नीचे रखना है, बटे सत्तर, जीरो से जीरो कैंसिल, सात एक कम सात, कितना बचा यहाँ? तीस, सात चौक अट्ठाईस, दो, तो चौदह सही दो बटा सात प्रतिशत जो है वो अधिक है। ऑप्शन नंबर कौन सही होगा, डी बिल्कुल राइट आंसर है। प्रश्न नंबर बारह देखिए, एक प्रतियोगिता परीक्षा में, सॉरी बारह नंबर है, किसी मजदूर की प्रतिदिन की मजदूरी बीस प्रतिशत बढ़ी, बढ़ा दी जाती है, परंतु उसके द्वारा किए जाने वाले कार्य के घंटे में बीस प्रतिशत कमी कर दी जाती है। यदि वास्तविक में दो सौ रुपये प्रतिदिन मजदूरी लेता था तो अब उसके पास मजदूरी होगी, तो अब उसके पास मजदूरी होगी। एक ही व्यक्ति या एक ही वस्तु पर अगर घटना घटती है दो बार, तो ए बी फार्मूला लगा देते हैं, A plus B plus minus A B बटे सौ।
एक बार 20 प्रतिशत बढ़ी और एक बार 20 प्रतिशत की कमी हुई, ठीक है, गुणे 20 बटे 100, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, 20 से 20 पर कैंसिल, दो दूनी चार प्रतिशत की क्या हुई कमी। चार प्रतिशत की जब कमी हुई तो इसकी जो है क्या करेंगे भैया, 200 का चार प्रतिशत जरा बाबू निकालिए कितना होगा, आठ रुपए। कितना होगा, आठ रुपए की कमी हुई ना, तो 200 में अगर हम आठ रुपये माइनस कर देते हैं तो एक सौ बानवे रुपये उसकी मजदूरी बची। तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सही होगा, बी बिल्कुल राइट आंसर है। प्रश्न नंबर तेरह देखिए, चुनाव से संबंधित है। एक चुनाव में डाले गए मतों का चार प्रतिशत रद्द हो जाता है। एक प्रत्याशी वैध मतों का कुल पचपन प्रतिशत जो है प्राप्त करता है तथा दूसरे प्रत्याशी से 240 मतों से जीत जाता है। तो कुछ इसमें लिखा है, लिखा है कुछ, कुछ नहीं होना चाहिए था, इसमें होना चाहिए कुल, कुल मतों की संख्या क्या है। देखिए जो मतों की संख्या की बात करता है भाई, तो मत जो है सौ प्रतिशत रहे होंगे, कितने रहे होंगे, सौ प्रतिशत। अब इसका चार परसेंट कितना होता है, सौ का चार प्रतिशत चार होता है, तो भैया मत कितने बचे, छियानवे परसेंट। कितने बचे, छियानवे परसेंट। एक बाबू पा रहा है पचपन परसेंट, कितने पा रहा है, पचपन परसेंट। तो छियानवे का पचपन परसेंट आप निकाल लीजिए, छियानवे का पचपन परसेंट निकालिए, कितना होगा, पचपन परसेंट बटे सौ, दो स्थान बाद पॉइंट, तो बावन पॉइंट आठ जीरो, बावन पॉइंट आठ जीरो। अब भैया छियानवे से बावन पॉइंट आठ जीरो माइनस कर दीजिए, ठीक है, तो यहाँ पाँच पाँच से दो गए तीन, तो तैंतालीस पॉइंट दो जीरो। अब देखिए इन दोनों का जो डिफरेंस है वो 420 के बराबर है ना। इन दोनों का डिफरेंस जो है वो जीत हार हमेशा डिफरेंस पर, अंतर पर बात करती है। तो इनका जो डिफरेंस होगा वो कितना होगा भैया, इनका डिफरेंस होगा 9.6, जो वैल्यू रखता है 240 की। तो भैया 100 प्रतिशत की हम अगर बात करते हैं तो 240 गुणे 100 बटे 9.6, पॉइंट हटाते हैं जीरो बढ़ाते हैं, ठीक है, पॉइंट हटाएंगे जीरो बढ़ाएंगे, चौबीस चक कन्ना चौबीस, चौबीस चक्कू छियानवे, पच्चीस चक्कू सौ, ठीक है, पच्चीस चक्कू सौ, पच्चीस एक जीरो ये और एक जीरो ये, तो जो मतों की संख्या है वो 2500 रही होगी। तो ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही आंसर है। दोस्तों इस वीडियो में आपको बढ़िया से बढ़िया प्रश्न जो हैं परसेंटेज के पढ़ाने का प्रयास किया। आप लोग अगर कमेंट बॉक्स में बताएंगे तो इससे भी अच्छे प्रश्न आपके आगे प्रस्तुत करेंगे।